नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आचार्य चाणक्य एक महान ज्ञानी के साथ साथ एक अच्छे नीतिकार भी थे। उन्होंने अपनी नीतियों में मनुष्य जीवन को सुखकर बनाने के लिए बहुत सी महत्वपूर्ण बातें बताई हैं। आज हम आपको आचार्य चाणक्य जी ने बताए हुए ऐसे एक मित्र के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर आप जीवन में सफल होना चाहते हैं तो ऐसे मित्र का तुरंत त्याग करें, नहीं तो वह आपके सफलता के मार्ग में कांटे बिछाने का काम करेगा। आचार्य चाणक्य अपने श्लोक में कहते हैं, परोक्षे कार्य हंतारम प्रत्यक्षे प्रियवादिनम वर्जयेता दृशम मित्रम विषकुंभम पयोमुखम। इस श्लोक में आचार्य चाणक्य जी ने ऐसे दुष्ट मित्र का जिक्र किया है जो केवल आपका नुकसान करने के लिए ही आपके साथ रहता है। दुष्ट मित्र को पहचानना कोई मुश्किल काम नहीं है। सबसे पहले ये ध्यान में रखें कि कर्म से अच्छा कोई मित्र नहीं होता। आप जैसा कर्म करोगे आपको वैसा ही फल प्राप्त होगा। उसी तरह आप जैसे मित्र के साथ संगति बनाओगे आप भी उसी की तरह आचरण करने लगोगे। दुराचारी मित्र हो तो वो आप में दुराचार की भावना उत्पन्न करने का प्रयास करेगा। सज्जन मित्र हो तो वो आप में सज्जन भाव ही निर्माण करेगा और आपको सदाचार का ज्ञान देगा। हम अक्सर देखते हैं, हम कोई गलत काम करते हैं तो हमारे माता-पिता हमें वो काम ना करने के लिए टोकते हैं। अगर कोई मित्र आपको बुरे काम करने में प्रोत्साहन दे रहा हो तो वो आपका सबसे बड़ा शत्रु ही होता है। अगर कोई मित्र आपको कोई गलत काम करने से रोकने का प्रयास करता है तो उसे सच्चा मित्र मान लेना चाहिए। कुछ मित्र ऐसे होते हैं जो जानबूझकर आपके सामने आपकी तारीफ करते हैं, आपकी बुद्धिमत्ता की प्रशंसा करते हैं और जब उनका काम हो जाता है तो वह आपके पीठ पीछे आपकी बुराई करने में कोई कसर नहीं छोड़ते। जो मित्र बिना कारण ही आपकी प्रशंसा करने लगे, ऐसे मित्र से संभल कर ही रहना चाहिए, क्योंकि वो केवल उसका हेतु साध्य करने के उद्देश्य से ही आपसे मीठी बातें करने लगता है। किसी भी अन्य व्यक्ति की की गई मीठी बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए। मीठी बातें करने वाले मित्रों से हमेशा सावधान ही रहना चाहिए। जो मित्र आपकी भलाई चाहता है वो हमेशा आपको किसी न किसी बात पर टोकता रहता है और आपको गलत काम ना करने के लिए बार-बार समझाता है, परंतु आपको उसकी टोका-टाकी से चिढ़ होने लगती है और आप ऐसे मित्र से क्रोध के आवेश में आकर बैर कर बैठते हैं। इसलिए चाणक्य कहते हैं, जो मित्र आपके सामने आपकी प्रशंसा करता हो, आप कुरूप होने के बावजूद भी जानबूझकर आपकी सुंदरता की प्रशंसा करता हो, आप किसी स्थान पर गलत होते हैं फिर भी आपको सही बताकर बहकाता हो, ऐसे मित्र का किसी मुंह पर दूध रखे हुए विष के समान घोड़े की तरह त्याग कर देना चाहिए, क्योंकि घोड़े कभी-कभी जहरीली वनस्पति खाते हैं तो उनके मुंह पर विष लग जाता है और ऐसा घोड़ा दौड़ने में सक्षम नहीं होता है। वो धीरे-धीरे कमजोर होने लगता है और वो आपको भी सफर में आगे बढ़ने से रोकता है। उसी तरह गलत कामों में लिप्त रहा मित्र हमेशा मुख से दूसरों की बुराई करने वाला व्यक्ति आपकी सफलता के मार्ग में कांटा बन जाता है। अतः ऐसे मित्र का तुरंत त्याग करें। जो मित्र आपके अंदर की बुराई को जानकर आपके सामने खड़ा होकर निस्वार्थ और निडर होकर आपको आपके अंदर की बुराइयां बताता है, ऐसा ही व्यक्ति मित्र कहलाने के लायक होता है। अगर आप स्वयं के अंदर की बुराइयां और कमजोरियां जानेंगे तभी तो आप उन्हें रोकने के लिए कुछ उपाय कर पाएंगे। तो दोस्तों, क्या आपका भी कोई ऐसा मित्र है जो हमेशा आपको अच्छे मार्ग पर चलने की सलाह देता है? नीचे कमेंट्स में उसका नाम जरूर लिखें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी जानकारी वाली वीडियो देख सके। धन्यवाद।